Stocks में निवेश करना चाहिए या फिर Mutual Funds में या फिर दोनों में? लेकिन अगर दोनों में invest करना है तो किसमें कितना पैसा लगाएं? ये कुछ ऐसे सवाल हैं जो फ्रेश इन्वेस्टर से लेके जो एक्सपीरियंस्ड इन्वेस्टर हैं दोनों को परेशान करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं pranjal kamra। आज Finology में करते हैं इस प्रॉब्लम को हमेशा के लिए सॉल्व। शुरू करने से पहले अगर आप Stocks या Mutual fund इन्वेस्टिंग में बिल्कुल ही नए हैं तो पहले यह जरूरी है कि आप समझ लें कि डायरेक्ट Stocks में इन्वेस्टिंग क्या होती है और Mutual fund में इन्वेस्टिंग क्या होती है। लेकिन वो सब कुछ मैं इस वीडियो में नहीं बताऊंगा क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इसके बारे में जानते हैं। आप अगर नहीं जानते हैं तो ये दो वीडियोज हैं जो मैंने बनाए थे, आप इनको देख सकते हैं। दोनों ही वीडियोज का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। अब सीधा मुद्दे पे आते हैं, Stocks ज्यादा बेटर है या Mutual fund? इसका कोई फिक्स्ड आंसर नहीं है, ये डिपेंड करता है आपकी सिचुएशन पे। एक एग्जांपल लेते हैं, गाड़ी खुद चलाना बेटर है या ड्राइवर रखना बेटर है, क्या बेटर है? अब इसका आंसर आपकी सिचुएशन पे डिपेंड करेगा ना। क्या आपको गाड़ी चलाने का शौक है, क्या आप एंथुजियास्ट हैं और आपको ड्राइविंग में मजा आता है, या आपको बहुत थकान लगती है, आप वो नहीं ही करना चाहते, क्या आप अफोर्ड कर सकते हैं, वो सेकेंड बात है। तो ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करेगा कि आपको गाड़ी चलाने के लिए कोई रखना चाहिए या खुद गाड़ी चलानी चाहिए। Mutual Funds भी वही है, आपकी इन्वेस्टमेंट की गाड़ी चल रही है, Stocks में डायरेक्टली invest करके आपको वो गाड़ी खुद चलानी है या Mutual fund में invest करके आपको अपनी इन्वेस्टमेंट गाड़ी चलाने के लिए एक ड्राइवर चाहिए जिसको हम फंड मैनेजर बोलते हैं। अब देखिए, अगर आप गाड़ी चलाने के लिए ड्राइवर रखेंगे तो उसके बेनिफिट क्या है? हो सकता है वो गाड़ी आपसे ज्यादा अच्छी चलाए, वो प्रोफेशनल है, उसका ये काम है, तो उसने ज्यादा गाड़ी चलाई हुई है, ज्यादा एक्सपीरियंस है तो बेटर गाड़ी चलाएगा। इसका नेगेटिव क्या है? वो आपके जैसे आपकी गाड़ी का ख्याल नहीं रखेगा क्योंकि वो उसकी गाड़ी नहीं है, वो आपकी गाड़ी है। तो जितना प्यार आप अपनी कार से करते हैं वो नहीं करेगा। ये इसका कौन है। अब इसी से हम Mutual fund में invest करने के पहले Pros and कॉन्स डिस्कस करते हैं, फिर हम डिस्कस करते हैं Stocks में pros and cons directly invest करने के, और उसके बाद मैं आपको इस वीडियो के एंड में क्लियरली बताऊंगा कि आपको अपने कितना परसेंट पैसा Stocks में लगाना चाहिए, कितना परसेंट Mutual fund में। इसका एक क्लियर आंसर आपको हमेशा के लिए मिल जाएगा। तो चलिए पहले मैं एक ब्रीफ कर देता हूं Mutual fund क्या है। देखिए, Mutual fund जब मैं इस वीडियो में बात कर रहा हूं तो मैं इक्विटी Mutual Funds की बात कर रहा हूं, यानी ये Mutual Funds भी Stocks में पैसा लगाते हैं। तो अब डायरेक्टली Stocks में आपको जो कंपनी पसंद आ रही है, आपको ये कंपनी पसंद है, आपने उसमें पैसा लगा दिया। Mutual Funds में ये होता है कि आपके पास टाइम नहीं है या आपके पास बहुत सारे पैसे नहीं है, आपके पास थोड़े से पैसे हैं जिसको आप हर महीने लगाना चाहते हैं, तो आप सोचते हैं कि एक एक्सपर्ट है जो कई सालों से इसी इंडस्ट्री में है, एक टीम ऑफ एक्सपर्ट्स है, मैं उनको अपना पैसा देता हूं, वो मेरे जैसे बहुत सारे लोगों से पैसा कलेक्ट करेंगे और मेरे बिहाफ पे Stocks खरीदेंगे। तो चलिए Mutual fund के Pros and कॉन्स डिस्कस करते हैं। पहला प्रो मैंने आपको बताया कि वो टीम ऑफ एक्सपर्ट हैं, तो अगर आप stock market प्रोफेशनल नहीं हैं तो नॉलेज वाइज वो लोग आपके ऊपर हैं। तो यहां Mutual fund को चलो काउंटडाउन चलाते हैं, कितने प्लस कितना माइनस। तो यहां Mutual fund हो गया प्लस वन, एक्सपीरियंस और एक्सपर्ट वहां ज्यादा है। दूसरा, क्योंकि वो हजारों करोड़ रुपए लोगों के मैनेज कर रहे हैं और वो फंड का बाजार में नाम है, उनकी कंपनी से रिलेशन है, तो उनको कंपनी के ओनर से सीधा डिस्कस करने का मौका मिलता है कि कंपनी के क्या प्लान है, कंपनी का रिजल्ट खराब आया तो क्यों आया, सारी चीज़ें वो कंपनी के ओनर से। कोई बड़ा फंड है तो शायद वो मुकेश अंबानी से भी डायरेक्टली बात करता हो, तो उनकी रीच और उनके पास इंफॉर्मेशन हमसे ज़्यादा है। Mutual fund हो गया प्लस टू। तीसरा, Mutual fund के कारण आपको थोड़े पैसे में मिलता है बड़ा डाइवर्सिफिकेशन। जैसे आपके पास पांच सौ रुपए हैं, आपको पांच सौ रुपए महीना लगाना है और आपको चाहिए एमआरएफ का शेयर जो एक शेयर ही अस्सी हजार का है, आयशर मोटर्स का शेयर चाहिए जो पच्चीस तीस हजार का है, तो आप कैसे खरीदेंगे? लेकिन क्योंकि Mutual fund आप जैसे बहुत सारे लोगों से पाँच पाँच सौ रुपए ले रहा है और अगर उसके पास अस्सी हजार रुपये, एटी थाउजेंड रुपीज आ जाए तो वो उससे मिलके एक एमआरएफ का शेयर ले लेगा और आप सबको Mutual Funds के यूनिट्स दे देगा। यानी थोड़े पैसे में आपको ज्यादा डाइवर्सिफिकेशन मिल रहा है। Mutual Funds हो गया प्लस थ्री। चौथा, आपके पास टाइम नहीं है, आप अपनी लाइफ में बिजी हो, आप अपना बिजनेस करोगे, जॉब करोगे या बैठ के Stocks ढूंढोगे, तो आपको कुछ नहीं करना और आपके पैसे पे और पैसा बनता जा रहा है। हम्म, कन्वीनियंट। Mutual fund हो गया प्लस फोर। अब ना थोड़े कॉन्स डिस्कस कर लेते हैं। जो मैंने आपको बताया कि Mutual fund वालों को मैनेजमेंट का एक्सेस है, वो चाहे तो मुकेश अंबानी सर से भी डायरेक्टली बात कर सकते हैं। इसका प्लस है, इसका एक नेगेटिव भी है। हर कंपनी का ओनर अपनी कंपनी को बहुत अच्छे से बेच सकता है, अपनी कंपनी की इतनी अच्छी अच्छी तारीफ कर सकता है कि वो हर कोई जो उसको सुन रहा है उसको इन्फ्लुएंस कर सकता है कि मेरी कंपनी में invest कर लो। तो जब ये फंड मैनेजर भी उनसे मिलते हैं ना और ये उनको अपनी बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज दिखाते हैं, कागज़ पे बड़े बड़े प्लान्स दिखाते हैं, देखो हमको कहाँ से फंडिंग आने वाली है, तो फंड मैनेजर भी है तो इंसान ही ना, वो भी इन्फ्लुएंस हो जाता है। तो मैनेजमेंट एक्सेस होना क्या प्लस है? मुझे ऐसा नहीं लगता, मुझे तो ये नेगेटिव लगता है। अनबायस्ड, जो दिख रहा है दूर से, जो कागज पे छपा है, उसके बेसिस पे निष्कर्ष निकालना बेटर है रादर देन मैनेजमेंट से जाके पूछना। वो तो अच्छा ही बोलेगा, जो बुराइयां हैं उसको छुपाएगा, जो अच्छाइयां हैं उसको और अच्छे से दिखाएगा। तो ये प्रो नहीं है, बल्कि ये तो नेगेटिव है। इस कारण ही Mutual fund के पास क्योंकि मैनेजमेंट एक्सेस है, उसके बावजूद वो गलतियां करते हैं। तो ये जो प्लस फोर हुआ ना, वीडियो एडिटर सर, इसमें से एक माइनस कर दीजिए। दूसरा कौन, नौकरी भैया किसको प्यारी नहीं है, अच्छी खासी नौकरी है इन लोगों की, लाखों रुपए महीने मिलते हैं लोगों के पैसे से शेयर खरीदने के, इस चीज के लाखों रुपए की सैलरी मिलती है, नौकरी सबको प्यारी है। अब अगर आपको नौकरी बचानी है तो आप क्या करोगे? आप सोचोगे अरे पैसा बढ़े ना बढ़े, नुकसान ना हो, तो क्या करोगे आप? एच डी एफ सी ले लोगे, टी सी एस ले लोगे, इन्फोसिस ले लोगे, सारे सेफ Stocks जो हर कोई खरीद रहा है वो ले लोगे।
ताकि ऐसा ना हो कि मेरे फंड में भले ही 20% का रिटर्न ना आए, माइनस बीस परसेंट ना हो, मेरे को रिस्क नहीं लेना, मेरे को सेफ रहना है। तो बहुत ज्यादा सेफ्टी ओरिएंटेड होते हैं Mutual Funds, ज्यादातर, सब ऐसे नहीं होते लेकिन ज्यादातर, और डिफरेंट पाथ लेने से डरते हैं ज्यादातर। अगेन मैं कह रहा हूं सब ऐसे नहीं करते, क्योंकि हर किसी को नौकरी प्यारी है ना। और क्या होगा, आप किसी फंड मैनेजर ने इन्फोसिस में निवेश किया और लॉस हो गया तो कोई उस फंड मैनेजर को बुरा भला नहीं बोलेगा, लेकिन उसने कोई अननोन सा अगर माइक्रो कैप ले लिया और वो डूब गया तो बहुत बदनामी होने वाली है उस फंड मैनेजर की, उसकी नौकरी जाएगी, किसी और फंड हाउस में नौकरी भी नहीं मिलेगी। तो सबको अपना करियर प्यारा है, तो ये फंड मैनेजर्स रिस्क नहीं लेते, डिफरेंट पाथ नहीं लेते। और Stock Market में पैसा बनता है हर्ड मेंटालिटी से अलग हटने में, जबकि सबसे ज्यादा हर्ड मेंटालिटी फंड मैनेजर्स ही फॉलो करते हैं। फंड मैनेजर कब कमाएगा? जब आपका पैसा उस फंड में आएगा। उसके लिए वो क्या करते हैं, खूब सारी पब्लिसिटी, नए नए एनएफओज, उसका पीआर, उसके फंड रिव्यूज और पता नहीं क्या क्या, क्योंकि जितना ज्यादा उस फंड में पैसा आएगा उतना ज्यादा उसका एक परसेंट हमको कमीशन मिलेगा। यानी कि उनको मतलब है ज्यादा से ज्यादा पैसा लाने में। रिटर्न्स जनरेट हो ना हो, नहीं हुए रिटर्न्स, स्कीम बदनाम हो गई, उसको बंद करो, नई स्कीम लॉन्च कर दो, पैसा आते रहना चाहिए। तो कई बार फंड हाउसेस, अगेन सारे नहीं, काफी fund houses AUM, asset under management, कितना पैसा आया इस पे फोकस करते हैं, क्योंकि उसकी एक परसेंटेज इनको फीस मिलने वाली है। उनका इंटरेस्ट हर बार आपको पैसा बना के देने में नहीं है। हाँ, वो भी एक फैक्टर है, क्योंकि अगर रिटर्न अच्छा दिखेगा तो पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड देख के भी लोग invest करते हैं, तो अच्छा परफॉर्मेंस और एयूएम आएगा। लेकिन अगर रिटर्न अच्छा नहीं भी हुआ, ये फंड बंद कर देंगे और नए नाम से नया फंड चालू कर देंगे। हम्म, चार में से एक नंबर बचे। हम्म, चलो इसको भी हटा देते हैं, इसको जीरो कर देते हैं। चौथा बड़ा कारण कि एंट्री और एग्जिट फंड मैनेजर के हाथ में नहीं है। देखिए, एक अच्छी इन्वेस्टिंग स्ट्रैटेजी तभी रिजल्ट ला सकती है जब मेरे हाथ में कंट्रोल हो कि कब मुझे पैसा लगाना है, कब मुझे पैसा डालना है। अब इसमें Mutual fund में प्रॉब्लम क्या है? फंड मैनेजर को पता है कि मार्केट गिरा हुआ है, चीजें बहुत सस्ती हैं, मेरे को अभी सारे शेयर्स खरीदने हैं, बहुत सारे शेयर्स खरीदने हैं, लेकिन क्योंकि मार्केट गिरा है, लोग डरे हुए हैं, तो पैसा उस फंड से निकल रहा है। मुझे मजबूरी में सस्ते में शेयर्स को बेच के लोगों को उनका पैसा लौटाना पड़ेगा। जब मार्केट महंगा है, मैं चाहता हूं कि नहीं नहीं, मैं तो बेच के कैश पे बैठना चाहता हूं, अभी कैश रखूंगा, invest नहीं करता महंगे दामों में। बुल रन है, पैसा खूब आ रहा है, मुझे मजबूरी में शेयर्स खरीदने हैं क्योंकि रेगुलेशंस ऐसी है कि मैं एक परसेंटेज के ऊपर, शायद 20 या 25% के ऊपर कैश नहीं रख सकता। तो एंट्री एग्जिट फंड मैनेजर के हाथ में नहीं है, वो लोगों के हर्ड मेंटालिटी के हाथ में है। जब आप एक इंडिविजुअल इन्वेस्टर हो तो आप हर्ड से अलग चल सकते हो। लोग जब पैसा निकाल रहे हैं आप पैसा डाल सकते हो, लोग जब पैसा डाल रहे हैं आप पैसा निकाल सकते हो। Mutual fund में ऐसा नहीं हो पाता, उसे तो शेयर बेचने ही हैं अगर रिडम्पशन आ रहा है तो।
तो Mutual Funds हाई में खरीदते हैं, लो पे बेचते हैं, ये एक प्रॉब्लम हो जाता है। और इसमें Mutual Funds की गलती नहीं है, बाय स्ट्रक्चर ये ऐसा है कि अगर लोग ऐसा बिहेव करेंगे तो उनको मजबूरी में पैसा तो लौटाना पड़ेगा ना। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें से जो ज्यादातर पॉइंट्स हैं वो Active Funds के लिए है, इंडेक्स फंड के बारे में मेरा क्या ओपिनियन है, तो मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है एक्टिव वर्सेस इंडेक्स फंड्स को, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा और अगर वो आपकी क्वेरी है तो वो भी सॉल्व हो जाएगी। अब बात करते हैं Stocks की। पहले शुरू करते हैं Stocks, डायरेक्टली Stocks में invest करने में क्या बुराइयां हैं। पहला, आपको बहुत टाइम देना पड़ेगा आपको सीखने के लिए और उसके बाद कंपनीज को एनालाइज करने के लिए टाइम देना पड़ेगा। हालांकि इस टाइम को कम से कम करने की कोशिश हमने की है टिकर के जरिए, जहां annual report, investor presentation, company से रिलेटेड न्यूज़, सारा फाइनेंशियल डेटा, उनकी कॉन कॉल्स, बाकी ब्रोकरेजेस, रिसर्च फर्म्स उस कंपनी के बारे में क्या सोचती हैं, कंपनी का पास्ट ईयर का परफॉर्मेंस, ये सब कुछ आपको एक जगह पे मिल जाता है ticker dot Finology dot in पे। लेकिन फिर भी कुछ टाइम तो आपको देना पड़ेगा। तो पहला नेगेटिव है कि टाइम देना पड़ेगा और सीखना पड़ेगा। सेकंड, डिसिप्लिन Mutual fund में ऑटोमेटिक आ जाता है, क्योंकि Mutual fund की रेगुलेशंस ये है कि आप एक शेयर में एक Mutual fund दस परसेंट से ऊपर नहीं लगा सकता, उसको मिनिमम इतनी कंपनियों में invest करना ही है, बहुत सारे चेक्स एंड बैलेंसेज हैं। तो डिसिप्लिन ना अपने आप आ जाता है। जब हम खुद Stocks पे निवेश कर रहे हैं तो हमको कौन रोकने वाला है, हमको कौन टोकने वाला है। हम क्या करते हैं, पांच शेयर में अपना सारा पैसा लगा दिया, कई बार तो दो शेयर्स में सारा पैसा लगा दिया, तो हम ना डिसिप्लिन नहीं रहते। इनफैक्ट एक सही पोर्टफोलियो कैसे बनाई जाती है, आपको अपने पोर्टफोलियो में कितने Stocks रखने चाहिए, कितना परसेंट एलोकेशन रखना चाहिए, ये सारी चीजें ना मैंने इस वीडियो में कवर की हैं। तो ये वीडियो आपको ऊपर कार्ड में मिल जाएगा, इसे जरूर देख लीजिएगा। तो डायरेक्ट स्टॉक इन्वेस्टिंग के वीडियो एडिटर सर हो गया माइनस टू। अब थोड़े प्रोज डिस्कस कर लेते हैं। पहला, जो मैं कौन बोल रहा था ना कि आपको बहुत टाइम देना पड़ेगा सीखने के लिए, ट्रैक करने के लिए, उसका बहुत फायदा है। आपकी नॉलेज कंपनी के बारे में तो बढ़ेगी, लेकिन ना आप दुनिया का हर बिजनेस समझ जाते हैं। अगर आप खूब ज़्यादा बजाज को एनालाइज करते हैं, बजाज ऑटो को, तो अगर आपने पाँच साल की एनुअल रिपोर्ट पढ़ ली, कॉन कॉल्स पढ़ लिए, तो आप एक तरह से टू व्हीलर इंडस्ट्री को समझ जाएंगे। अगर आपने सौ एनुअल रिपोर्ट्स अलग अलग इंडस्ट्री की समझ ली ना, तो ये मान लीजिए कि आपने दुनिया के नब्बे परसेंट बिजनेसेस को समझ लिया। तो आप जनरली एक बहुत स्मार्ट इंसान बन जाएंगे, आपको दुनिया में हर चीज़ के बारे में पता होगा। तो अगर आप चाहें और थोड़ा सा टाइम दे सकते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं, हफ्ते में चार घंटे भी देंगे ना, संडे को सुबह फर्स्ट हाफ में बैठ के एनुअल रिपोर्ट्स पढ़ ली एक या दो, तो भी काफ़ी है। दो चार साल में आपका नॉलेज बैंक बहुत अच्छा हो जाएगा। तो ये एक एक्चुअली में प्रो है। सेकंड, एग्जिट एंड एंट्री आपके कंट्रोल में है। आप जब चाहेंगे पैसा निकालेंगे, आप जब चाहेंगे पैसा लगाएंगे। कब हर्ड के साथ चलना है, हर्ड के साथ वैसे मोस्टली कभी नहीं चलना होता, लेकिन हर चीज आपके कंट्रोल में है। कोई और या फिर बाकियों के एक्शन आपके एक्शंस को गवर्न नहीं करेगा, आप ज्यादा इंडिपेंडेंट हो पाएंगे। और ऑफ कोर्स क्योंकि आप रिस्क ज़्यादा ले सकते हैं, you can dare to be different. तो अगर आपने सही से किया, इन्वेस्टिंग सही से किया, तो डेफिनेटली आपके रिटर्न्स Mutual fund से ज़्यादा हो सकते हैं। यहाँ हाई रिटर्न्स का पोटेंशियल है Mutual fund के कंपैरिजन में। लेकिन उसका कॉन्ट्रा ये है कि अगर आपने सब कुछ अच्छे से नहीं किया, रिस्क को मैनेज नहीं किया, एनालिसिस अच्छे से नहीं किया, तो Mutual fund से ज़्यादा खतरा भी है। तो प्रोज एंड कॉन्स दोनों हैं, लेकिन पोटेंशियल और इंडिपेंडेंस जो डायरेक्ट इन्वेस्टिंग आपके लिए लाता है उसके कारण ये एक प्रो है। हम्म, यानी कि डायरेक्ट स्टॉक इन्वेस्टिंग का स्कोर भी वीडियो एडिटर साहब हो गया जीरो, Mutual Funds भी जीरो, Stocks भी जीरो, यानी दोनों हैं बराबर। अब आपको यह देखना है कि आपके लिए क्या सूट करता है। इसका एक सिंपल थंब रूल मैं आपको बताता हूं। जो चीजों पे, जिस पैसे पे, जिस इन्वेस्टमेंट पे आपके गोल्स डिपेंड करते हैं, आपको हायर एजुकेशन के लिए जाना है, भाई बहन की शादी है, बच्चों की शादी है, कुछ साल बाद अपने पेरेंट्स के लिए घर खरीदना है, कार खरीदना है, अगर जो फिक्स्ड गोल्स हैं जिन पे आप रिस्क नहीं ले सकते ना, उस पैसे को आप Mutual fund में लगाइए। जैसे आप फिनोलॉजी के कैलकुलेटर सेक्शन पे जा सकते हो, वहां हर गोल्स के लिए ना कैलकुलेटर्स हैं। जैसे आप सोचते हो आपको घर खरीदने के लिए पचास लाख रुपए लगेंगे, तो आपको वो बता देगा कि फिर आपको हर महीने कितना invest करना चाहिए Mutual Funds में या अलग अलग एसेट क्लास में। तो अगर आपको पचास लाख रुपए का घर खरीदना है तो ये कैलकुलेटर आपको बता देगा कि आपको कितना invest करना है। अब क्योंकि एक गोल उस पर डिपेंडेंट है, उस पैसे को आप Mutual fund में लगाइए, क्योंकि आपको गोल तो बीट करना है ना, आप गोल पे रिस्क नहीं ले सकते। लेकिन अगर आपके पास गोल्स के अलावा कुछ सरप्लस पैसा है, जैसे अगर आप अभी स्टूडेंट हो और आप पे कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं है, या आपने ये सब के लिए आप इन्वेस्टमेंट तो कर रहे हो, घर खरीदने के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, कार खरीदने के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, उसके बाद भी कुछ सरप्लस है, यानी कुछ ऐसा पैसा, चाहे वो पॉकेट मनी हो या सरप्लस हो, जिसको you can afford to lose, अगर वो पैसा चला भी गया तो आपके गोल्स पे कोई फर्क नहीं आएगा। उस पैसे को प्लीज प्लीज Stock Market में लगाइए। थोड़ा बहुत शुरू में नुकसान भी होगा, लेकिन आप सीखेंगे और इन द लॉन्ग रन ना आप एक इंडिपेंडेंट इन्वेस्टर होंगे। आपकी डेस्टिनी, आपका फॉर्च्यून, आपकी किस्मत आपके हाथों में होगी। आज से अगर आप शुरू करेंगे तो अगले पाँच दस सालों में आप बहुत कुछ सीख सकेंगे और उस समय आपके जब प्रमोशंस होंगे, सैलरीज बढ़ेंगी, आपके पास कैपिटल भी अच्छा खासा होगा, नॉलेज भी अच्छी खासी होगी और आप खूब पैसा बनाएंगे। प्रॉब्लम कहाँ आता है पता है? जब हम तीस पैंतीस के हो जाएं, हमारे पास सैलरी तो आ रही है लेकिन स्किल नहीं है। अब खूब सारा पैसा आ रहा है, खूब सारा पैसा हम लगा भी रहे हैं, लेकिन हमको लगाना आता नहीं है और हम खूब सारा पैसा गंवा रहे हैं। तो जब तक आप उस एज पे पहुंचे, आप रेडी हो खुद invest करने के लिए, क्योंकि रिटर्न्स उसी में ज़्यादा हैं। और वो तब होगा जब आप आज थोड़े पैसे से शुरू करेंगे। तो वो कुछ भी हो, चाहे आप महीने का हज़ार रुपये लगाइए, दो हज़ार रुपये लगाइए, लेकिन डायरेक्ट Stocks में कुछ लगाइए ज़रूर अगर आप यंग हैं तो।
आप आज सीखेंगे तो कल को कई गुना पैसा कमा पाएंगे। तो अगर मैं आपको कन्विंस कर पाया हूं कि आपको Stocks में डायरेक्टली भी invest करना चाहिए, उसके लिए आपको लगेगा Demat Account. और Demat Account में भी कंफ्यूजन है, बहुत सारे ब्रोकर्स हैं, कहां अकाउंट खुले कहां नहीं, उसके लिए आपकी ये प्रॉब्लम हमने सॉल्व कर दी है। इंडिया के बेस्ट ब्रोकर्स अब हैं select.finology.in पे। कंपेयर करिए, अपना फेवरेट ब्रोकर चूज करिए। और क्योंकि आपने Stocks में invest करने का सोचा है, एक अच्छी आदत को आपने शुरू करने की ठाना है, तो हम आपको देंगे हजार रुपए के रिवॉर्ड्स भी सिलेक्ट की तरफ से अगर आप अपना Demat Account सिलेक्ट से खोलते हैं। सिलेक्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो, दोस्तों के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर करिए, क्योंकि ट्रस्ट मी हर किसी को ये कंफ्यूजन होता है कि कौन सा पैसा Mutual fund में और कौन सा पैसा Stocks में लगाना है। मैं लाता रहूंगा ऐसे और बहुत सारे videos. This is Pranjal Kamra signing off, bye bye.